Hello friends, welcome to hemanshi's real world. Friends, ये देखिए, आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी सी क्रीम की रेसिपी लेके आई हूँ। ये देखिए, बहुत ही अच्छी सी और थिक क्वांटिटी वाली ये क्रीम है, बिल्कुल बाज़ार जैसी क्रीम है। लेकिन फ्रेंड्स, इस क्रीम को हमने बनाया है राइस से। राइस जैसे कि आप जानते हैं, चावल बहुत ही अच्छे होते हैं स्किन की ग्लो के लिए, टाइट करने के लिए, स्किन को दाग धब्बे हटाने के लिए। और कोरियन लोग बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं राइस को अपने स्किन रूटीन में, स्किन प्रोडक्ट्स में। फ्रेंड्स, इस क्रीम की खासियत ये है कि ये आपकी स्किन को टाइट करेगी। अगर आपकी सैगिंग वाली स्किन हो गई है, झुर्रियाँ पड़ गई हैं, झाइयाँ हो गई हैं, दाग धब्बे हो गए हैं, तो ये जो क्रीम है आपकी स्किन को बहुत ही टाइट और फर्म कर देगी और कॉम्प्लेक्शन को लाइट करेगी। स्किन में एक अच्छा सा निखार आ जाएगा। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस rice cream को। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। कमेंट करके मुझे बताइएगा कि और कौन सी कौन सी रेमेडीज़ देखनी है और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो, लेट्स स्टार्ट इट. तो फ्रेंड्स, ये rice cream बनाने के लिए यहाँ पे देखिए मैंने राइस ले लिए है। अब राइस आप जो है वो किसी भी ब्रांड की ले सकते हो, किसी भी तरीके की ले सकते हो, ऐसा कुछ स्पेसिफिक नहीं है। लेकिन अगर आप टुकड़े वाली राइस लोगे तो ज़्यादा बेहतर है, या बासमती राइस लोगे तो ज़्यादा बेहतर है। यहाँ पे मैंने देखिए दो चम्मच के करीब राइस ले ली है और हमको वाइट राइस इस्तेमाल करनी है इस रेमेडी को बनाने के लिए, इस क्रीम को बनाने के लिए। ब्राउन राइस का हम इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो यहाँ पे दो छोटे चम्मच के करीब मैंने राइस ले ली है। तो ये राइस थोड़ी सी गंदी होती है क्योंकि इसके ऊपर बहुत सारे केमिकल्स लगे होते हैं, प्रिजर्वेटिव्स लगे होते हैं और वो हमें अपनी स्किन में नहीं लगाने हैं। तो इसको मैं कम से कम दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लूँगी। वॉश करने से फ्रेंड्स केमिकल्स तो हट ही जाएंगे, डस्ट भी हट जाएगी, तो हमारी जो क्रीम है बिल्कुल साफ़ सुथरी बनेगी। और इसको मैं दो से तीन बार अच्छे से हाथ से मसल मसल के साफ़ कर लूँगी। और एक ये पीला पीला सा पानी जो निकलता है ना, इसको हम हटा देंगे। तो ये rice cream है, ये कोरियन लोग बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और, और ये जो rice cream है ये बहुत ट्रेंडिंग भी हो चुकी है। तो मैं आज आपको इसको इंडियन तरीका बता रही हूँ बनाने का। तो ये देखिए मैं दो से तीन बार इसको अच्छे से वॉश कर लूँगी। फ्रेंड्स, इस क्रीम को लगाने से आपकी जो झुर्रियाँ हैं वो भी दूर हो सकती हैं। तो इसको आपको रात को लगाना होगा, ये एक तरीके से नाइट क्रीम का काम करेगी। तो ये ब्यूटी रेमेडीज़ हैं जो ये बहुत ही एंशिएंट टाइम से चली आ रही है और राइस का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है एंशिएंट टाइम से। तो ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है, ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए मैंने दो से तीन बार इसको धो लिया था और अब मैंने एक कप के करीब फ़िल्टर वाला पानी इसके अंदर डाला है।
एक बड़े कप के करीब, और इसको हम बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे। मीडियम आंच पे आप इसको बॉईल कीजिएगा और बीच बीच में आप इसको मिक्स करते रहिए। बेसिकली हमको जो राइस है इसको अच्छे तरीके से फुलाना है, सॉफ्ट करना है ताकि इसको हम बाद में पीस सकें और इसकी क्रीम बना सकें। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं, मेरी रेमेडीज़ अच्छी लगती हैं तो आप मुझे सोशल मीडिया पे भी फॉलो कर सकते हो। hemanshi's world नाम से मैं इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक और टिकटॉक पे अवेलेबल हूँ। सारे सोशल मीडिया के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, तो फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कम से कम पाँच से छः मिनट बॉईल करने के बाद ये हमारी जो राइस है ये अच्छे से पक गई है। ये देखिए बिल्कुल अच्छे तरीके से जो है राइस फूल गया है। तो अभी मैं इसको गैस को कर दूंगी बंद और इसको हम हल्का सा ठंडा होने देंगे। इसमें देखिए थोड़ा पानी भी रह गया है अग अभी, और इसको हम पानी के साथ ही ठंडा कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने एक मिक्सी जार लिया है, तो ये जो राइस है ये हल्की सी ठंडी हुई है और इसको मैं डाल देती हूँ हमारे मिक्सी जार के अंदर। और फ्रेंड्स, इसका जो पानी है ये बिल्कुल भी नहीं फेंकना है आपको, जो राइस के अंदर है ये साथ में ही हमको पीसना होगा। इसके अंदर बहुत सारे प्रोटीन्स आ गए हैं, राइस की क्वालिटीज़ आ गई हैं, तो पानी बिल्कुल भी मत फेंकिए और इसी पानी के साथ आप इसको पीस लीजिए। थोड़ा सा पानी आप एक्स्ट्रा भी कर सकते हो अगर आपको पीसने में दिक्कत आ रही है। तो ये देखिए मैंने इसको बिल्कुल महीन पीस लिया है, बिल्कुल स्मूथ कर लिया है। दो से तीन बार आप अच्छे से मिक्स करके पीस सकते हो इसको। अगर आपको पीसने में दिक्कत हो रही है तो आप छान भी सकते हो फ्रेंड्स, मैं इसको छान नहीं रही हूँ। और ये देखिए आपको इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, बहुत ही इजी है इसको बनाना। बस हमने राइस को बॉईल किया है और ये जो है इसको पीस लिया है। ये काफ़ी लोगों को बहुत सिंपल लग सकता है, लेकिन बेसिकली हमको करना यही होता है। तो इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधे नींबू का रस, और नींबू का रस डालने से फ्रेंड्स ये जो rice cream है ये और ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो जाएगी। नींबू के रस में विटामिन सी होता है जो कि स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। अभी बाज़ार में बहुत सारे विटामिन सी फेस सीरम भी मिल रहे हैं, तो ये नेचुरल जो है ब्लीच का काम करता है, स्किन में दाग धब्बों को हटाता है। इसके अंदर मैंने आधा नींबू निचोड़ दिया है, इसको हम मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद मैं इसके अंदर ऑयल भी डाल रही हूँ एक, तो मैं इसके अंदर ऑरेंज एसेंशियल ऑयल डाल रही हूँ। यहाँ पे मेरे पास वेदा ऑयल्स का ऑरेंज एसेंशियल ऑयल है, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप चाहें तो वहाँ से जाके इसको परचेज़ भी कर सकते हैं। और अगर आप ये नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसके अंदर विटामिन ई के दो कैप्सूल डाल सकते हो। विटामिन ई भी जो है स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है, तो आप वो भी डाल सकते हो, और नहीं तो आप इस तरीके से ऑरेंज एसेंशियल ऑयल डाल दीजिए। इस एसेंशियल ऑयल में न सिर्फ ऑरेंज की बहुत ही अच्छी सी भीनी भीनी खुशबू आएगी, इससे के साथ साथ ये विटामिन सी में बहुत ज़्यादा हाई होता है। तो vitamin C as you all know बहुत अच्छा होता है स्किन के लिए। तो ये एक तरीके से स्किन को बहुत ही ज़्यादा स्मूथ कर देगा बिल्कुल ही, और लाइट कर देगा और दाग धब्बों को बहुत ही अच्छे तरीके से हटाएगा।
फ्रेंड्स, इस क्रीम को आप रोज़ रात को अच्छे से फेस वॉश करके और पाँच से छः मिनट अच्छे से मसाज कीजिए और चाहे तो आप क्रीम को लगे रहने दें या फिर आप वॉश ऑफ करके और सो सकते हैं। इस क्रीम से आपकी स्किन जो है लाइट होएगी, ब्राइट होएगी और झुर्रियाँ बहुत ही अच्छे तरीके से दूर होंगी। तो ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेमेडी को। इसको आप कम से कम चार से पाँच दिन फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हो। याद रखिएगा ये बॉइल्ड राइस है तो हमको इसको फ्रिज में स्टोर करके रखना होगा। और फ्रेंड्स, इसके अंदर हमने जो विटामिन सी का जो ऑयल डाला है, ऑरेंज एसेंशियल ऑयल, उससे ये प्रिजर्व भी हो जाता है। या फिर आप विटामिन ई के जो कैप्सूल डालेंगे उससे ये प्रिजर्व भी हो जाएगा। तो ये बहुत ही अच्छी क्रीम है, ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस तरीके से एक छोटे कंटेनर में आप इसको पैक करके रख सकते हो और थोड़ा सा ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो ये बहुत ही और ज़्यादा थिक हो जाएगा। ये बिल्कुल मार्केट जैसी ये थिक क्रीम बन के तैयार हो गई है। मैंने इसको छाना नहीं है, आप चाहें तो छान भी सकते हैं। तो ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेमेडी को।
तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक का बटन क्लिक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फिर मिलती हूँ ऐसे ही किसी बढ़िया वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।
और फ्रेंड्स, ये कुछ दूसरे वीडियोस हैं हमारे चैनल के जो आप क्लिक करके देख सकते हैं। Thank you.